पीने के लिए इस पाल्टी में थोड़ा बचा हुआ है थोड़ा कूड़ा कचकत है गुरू तो हम लोग जा रहा है उदर पानी भरने के लिए भाहिया बोल ले थे कि देख वाल के जाना थोड़ा सापकिरे के इदर जादा डर रहता क्योंकि दोस्तों जंगल ही जंगल है वो लोग बहुत अच्छे होंगे तो फैनली दोस्तों गाड़े अल्लोडिंग होना स्टार्ट हो गए यह पोल्ट्री फारम के अंदर और यह पोल्ट्री फारम काफी बड़ा है बहुत ज्यादा बड़ा चलिए आज के ब्लॉग की स्टार्ड नहीं से करते हैं और आपको सारा सब कुछ दिखाते हैं दोस्तों पहले तो आप सभी को बता दूँ कि यह बैंकिट रामा पोल्ट्री फारम है जो की बिलडी गाओं के पास ही इस्तित है और यह चप्तिस गड़ राजज में आता है और दोस्तों यह रहा मुर्गों का बाड़ा उपर और इधर खड़ी रह चलते हैं और यह अंदर गोडाउन में दाना रखा जाता है जांगाड़ी अनलोड होती है तो दोस्तों अभी तक कि हम भार अब आगाए गोडाउन के अंदर जहां माल उतार के गाड़ी यह रखा जाता है और वह अपनी गाड़ी की थोड़ी सी बाड़ी दिख रही है गाड़ी इधर इधर ही गाड़ी अनलोड होगी और दोस्तों अंदर एक दम बिलकुल अंदेरा सा लग रहा है उदर एक अन्ना भाई की गाड़ी एक लोकल गाड़ी जो है अनलोड हो रही है और लोंग रूड वाली गाड़ी जो माल लेके आती है डियोसी बो इधर ही खा थोड़ा टाइम से बना लीती है हमने का अंदर ने बनाने दें ना बनाने दें तो इस बज़ाए से ये डालभात हमने बना किक तम पंप्लिट कर लिया क्योंकि होटल की यहां कोई भी विवस्ता दूर-दूर तक दोस्तों है नहीं अभी देखते हैं दोस्तों कितने टाइम में लेबर यहां आती है फिर जो गाड़ी अनलोड होना इस्टाइट होती है तो दोस्तों गाड़ी अपन लोग की हो गई खाली कपने लोग निकले अभी वार करते हैं काफी बड़ा पॉल्ट्री फारा में दोस्तों अभी जाएंगेगे काटा-बाटा कराएंगे उसके बाद यहां से निया माल हम नहीं खता दिया है पिर देखते हैं दोस्तों कहां का माल बनताया कया है किया नहीं ए आप अधा एक साध में यह जो सफेथ सफेथ दिख रहा है यह जो है अंडे की क्रेट बना रहे हैं अधर लोग जिसमें अंडा पैक किया जाता है अब दोस्तो काफी उचाई पे बना रखा चलिए भी निकलते हैं भार काटा फाटा जो हो गया और इदर देश्तो काफी बड़ा मैदान है जिदर मर्जी गाड़ी आप लगा सकते हो बहुत बड़ा इनका पार्किंग है और रात में अधर कैमरे भेमरे भी लगते हैं वाकी कोई दिक्कत है नहीं पाने की टंकी भी इदर लगी हुई है आप ना दो सकते हो अराम से कपड़े बगारा जो भी है वह काफी अच्छा विवस्ता है यहां पे लोग का इधर किया हुआ गाड़ी को बंद यह है गुरु बहार का सीन यह इधर खड़ी कर दी भी यह गाड़ी अपनी और अभी प फैक्ट्री से हम लोग पहुंच बगारा लेकर और बहां से निकल आए है अभी हमारा माल भी जो है कन्फरम हो रहा है माल के लिए ट्रांस्पोर्टर साब बात करना है तो बताया की है तक पहुंची है तो सामने दोस्तों एक वह है बिलासपूर और रायपूर वाला हाइव के पास सामने ही है बिल्कुल यहां से 200 मीटर करीब तो अभी हम लोग को बस फॉन का इंति जा रहा है बागी फॉन आने के बाद तुरंते हम लोग लोडिंग के लिए निकल जाएंगे यहां से तो दोस्तों अभी हम लोग निकल चुके हैं हमारा माल का जो ओडर आ गया है और हम लोग जा रहे हैं काड़े लोड करने जाते हैं तो जो फुसी होती है बस पूछो मत याद और हमारा रुद्पूर का माल है खिलाल पाड़ा साना अभी हमको नहीं पता चला है गुपत है अभी नहीं बता है बाड़ा तो एक साथ किलो मेटर से लोड़ेंगा दोस्तों पहुंचके आपको दिखाते हैं और बागी का माजरा यह है दोस्तों की एक रोड एक से सुंहल खूट की जाता था लेकिन हमने इस हाइवे को चुना है कि हम सेफ ट्राप करो दोस्तों कोई 2- जादा बड़ा फरक पड़ने वाला है नहीं तो दस्ते साथ किलो मेटर कम था और यह से ज्यादा है तो कोई दिख्टत की प्रहल है वह जाते हैं और और देखते हैं दोस्तों आई लोड हो जाए तो हम लोग सामको यहां से नहीं होई लोड तो उपर वाला माले के फिर कल 80 किलोमीटर है दोस्तों यहां से तो हमको लगबग दो घंटा लगी जाएंगे बगाय। नखो और रास्ते में से तेल भी लेनां दोस्तों तेल भी ठोड़ा कम रह गया है और कहीं भी जाएं दोस्तों मजा तभी आता है जब गारी खाली होते ही तुरंत हमको माल मिल जाए अपने इधर का भईया खाली करो तुरंत बरो और निकल लो यह हम चल लाए है जो रोड है वो इधर बिलासपुर गया है हमारे पीछे और जितर हम चल लाए है वो सीधर रायपुर गया है वही से हम रायपुर को साइड करते हुए नि तो दोस्तो गूम पिर के आके फिर से अपनी गाड़ी में बैठ गई और यहां फिलाल सब्जी की दुकान कोई मिली नहीं उदर भी देखके आ गई इस्टेडियम रोड पे तो अभी आके बैठ गए हैं दोस्तो यह लाएं एक नमगीन का पाउज दीरे-दीरे खाते रहेंग काफी दूर से हम चल रहे हैं और चलते चलते आराम से शांती से सपर कर रहे हैं पिलाल सब्जी की दुकान कोई दिखी नहीं रही है अज तो बनाने के लिए फिरा सुबह की वो दाल लखी हुई है चलो रोटी डाल के हो जाएगा आज का काम तो लेकिन हम लोग एक दो दिन एडवांस के लिए गाड़ी में रखते हैं लेके ताकि कहीं गाड़ी खड़ी हो जाए तो ऐसा ऐसा चांस आ जाता है दोस्तों जो कभी-खभी नहीं मार्केट होती है तूर दूर तक तो वह पिर आगे के लिए काम आ जाए तो ऐसा हुआ नहीं हमारे साथ आज तो सब्ची नहीं मिली दोस्तों कहीं चलते हैं फैक्टरी के पास और देखते हैं क्या है वहां का सिस्टम वहां हो सकता है सब्ची बगएरा मिलती हो फैक्टरी है तो मार्केट लोग करने आते होंगे बजार बगएरा फीछे रुके थे दोस्तों स्टेडियम के लिए मोड़ गया था देखा हमने अंतरश्टी करिकेट्री स्टेडियम लिखा हुआ था भाई रुक गए अब हमको जाना है इदर हमारी गाड़ी को उधर जाना होता तो बहुत ही मज़ा आता दोस्तों दूर से ही सही लेकिन एक बार देख तो लेते ही रायपुर का करिकेट्री स्टेडियम का दिखता है बार से दोस्तों वहां से हम लोग चले आए फिलाल एक हाइवे रोड पे माता जी जो है सब्जी की दुकान लगाए हुए है तो मामा बेती है मैंने सब्जी लेने के लिए और यह भी बंद कतने जा रही थी माता जी तो गाड़ी रोकी मैंने तो यहीं से सब्ज लगती तो थोड़ा खराब हो जाता है इसलिए हम लोग बो मतर नहीं लाए वह कोने पर जो भर नहीं है वही मतर थी हमने का आप ले जाओ आप ही अपने घर बना लेना चली दोस्तों ठीक है निकलते हैं अभी यहां से थोड़ा पालली हम लोग दोस्तों आ चुके अपनी करी के अंदर और यह है अधर काटा जहां लाइट जल लए है पूरे पैन पाढ़ा है दर चारो तरफ और अभी हमारे पास पानी नहीं था पीने के लिए इस पाल्टी में थोड़ा बचा हुआ है थोड़ा कूड़ा कचकत है गुरू तो हम लोग जा रहे हैं उदर पानी ब पालों की है यही टोटल लेकिन इधर बनवाई हुई नहीं है अभी तो जंगल पड़ा हुआ है कि बाल्टी लटका के फिलाल घूम रहे हैं दोस्तों पानी कहीं दिखाई नहीं दे रहा है कि अधार के दिवाल के पीच्छे है कि अच्छा यह स्टाटर लगा है तो दोस्त एक भी है थे कमरे के अंदर उन्होंने बताया इसको चालू करो स्टाटर को अरे देख वार के चलना दोस्तों भी यह बता रहे थे बड़ी सापदानी के साथ जाना भाई यहां पर तो यह हम आगए तर टंकी लगी हुई है उपर ही चालू तो हुआ नहीं पर मामा यहां से लिगरो चुपचाप सुबह बरंगे पानी पानी के चक्करमा यह सोनाओ बंजा कोई कहानी तो दोस्तों वही खाली सी बाल्टी ले गए आगए फिर से अपनी गाड़ी के पास क्योंकि हमको कहीं मिली नहीं पाने की टंकी कहीं भी मिली नहीं चली दो एक लीटर पानी उसी पी लेंगे वरतन परतन सुबह दो देंगे दोस्तों पानी लेने गई नहीं मिल पाया थोड़ा सा पानी था वही हम लोग काम चला लिए भी खाना पीना खाके एक दो लिटर पानी था अभी आ गाएा फैक्टरी अंदर लेकन दोस्तों फैक्ट्री यहां से 500 मीटर अभी अ आज के अपना ही ब्लोग अच्छा लगाओ तो लाइक कर दें चैनल पर दी नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और अपने ड्रावर भाई को सपोर्ट करें तो आज के इस ब्लोग को एंड करते हैं गुरू जल्दी मिलें एक लिए नेस्ट ब्लोग में तब तक